नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ युवराज। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद विधानसभा भवन के शताब्दी समारोह में भाग लेने के लिए अपने तीन दिवसीय दौरे को लेते हुए वो कल बिहार पहुंच चुके थे। कल एक बजे उनका फ्लाइट पटना एयरपोर्ट पर लैंड किया। उनके आगवानी के लिए बिहार के सीएम नीतीश कुमार के साथ साथ कैबिनेट के तमाम मंत्री भी मौजूद थे और साथ ही साथ नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी वहां मौजूद रहे थे। मगर आपको बता दें कि तेजस्वी यादव को आज नेता प्रतिपक्ष के तौर पर विधानसभा भवन के शताब्दी समारोह में शामिल होना था, मगर कल देर शाम ही तेजस्वी यादव दरभंगा के लिए प्रस्थान कर चुके थे। दरभंगा के कुशेश्वर स्थान में होने वाले उपचुनाव के लिए उन्हें वहां पर चुनावी सभाएं करनी है, जिसको देखते हुए तेजस्वी यादव ने अपना प्लान Twitter के माध्यम से लोगों को बता दिया और साफ कह दिया कि विधानसभा के शताब्दी समारोह में वह शामिल नहीं हो पाएंगे, इसके लिए वह क्षमा भी मांगते हैं। आपको बता दें, जिस प्रकार से राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की आगवानी खुद सीएम नीतीश कुमार के साथ साथ राज्यपाल फागू चौहान ने भी की थी और साथ ही साथ तमाम मंत्री वहां मौजूद थे, तो इससे यह साफ जाहिर हो रहा था कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी विधानसभा के शताब्दी समारोह में शामिल होंगे, मगर उन्होंने उपचुनाव को ज़्यादा तरजीह दी और फिर चुनावी सभा करने के लिए कल देर शाम ही कुशेश्वर स्थान पहुंच गए और रात में उन्होंने एक ट्वीट में यह बता ही दिया है कि वह खुद वहां पर मौजूद नहीं रहेंगे, अर्थात राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के समारोह में तेजस्वी यादव शामिल नहीं हो पाएंगे। इसको देखते हुए बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी काफ़ी भड़क गए हैं। उन्होंने तेजस्वी यादव को साफ कह दिया है कि तुम खुद राष्ट्रपति का अपमान कर रहे हो। देखिए हमारी इस रिपोर्ट में किस प्रकार से सुशील कुमार मोदी तेजस्वी यादव पर भड़के हुए प्रतीत हो रहे हैं। राज्यसभा सदस्य Sushil Modi ने बुधवार को जारी अपने बयान में बताया है कि बिहार विधानसभा के शताब्दी समारोह में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का आना राज्य के लिए गौरव की बात है। वे बिहार के राज्यपाल रह चुके हैं। उनकी गरिमामय उपस्थिति वाले समारोह में अनुपस्थित रहकर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने अनुसूचित जाति से आने वाले एक अतिशालीन व्यक्ति का अपमान किया है। वे नीतीश सरकार के शपथ ग्रहण समारोह में भी शामिल नहीं हुए थे। इससे साफ है कि संवैधानिक दायित्व निभाने में नेता प्रतिपक्ष विफल है। सुशील कुमार मोदी ने यह भी बताया कि विधानसभा की कार्रवाई में बाधा डालना, सदन के भीतर मारपीट करना, आसन की अवहेलना करना और सरकार के जवाब का बहिष्कार करना राजद के संसदीय आचरण का स्वभाव बन चुका है। विधानसभा का शताब्दी समारोह संसदीय राजनीति में बिहार के योगदान को याद करने का स्वर्णिम अवसर है। सुशील कुमार मोदी के द्वारा कुछ इतिहास भी बताया गया है। उन्होंने बताया है कि सदन के सदस्यों की संख्या यदि उन्नीस सौ बावन में 330 थी तो वहीं उन्नीस सौ में 318, 1977 में यह 324 और वर्ष 2000 में 243 हो गई, तो उसकी परिस्थितियों से नई पीढ़ी को जरूर अवगत होना चाहिए। तो पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पर सीधा हमला किया है और साफ कहा है कि अगर आप इतने अतिशालीन व्यक्ति के समारोह में शामिल नहीं हो सकते हैं तो यह साफ हो गया है कि आप संसदीय जितनी भी आचरण है उसे भूल चुके हैं और चाहते ही नहीं है कि आप कभी भी आगे बढ़ें। आपको बता दें, जिस प्रकार से नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव कल देर शाम कुशेश्वर स्थान को निकल गए हैं, उससे यह साफ हो चुका था कि आने वाले प्रोग्राम अर्थात आज के प्रोग्राम के लिए वह अनुपस्थित रहेंगे। उन्होंने खुद ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है। देखने वाली बात यह होगी कि आखिर इस तरह का जो उन्होंने कारनामा किया है उसका क्या असर पड़ता है, क्योंकि राष्ट्रपति अपने तीन दिवसीय कार्यक्रम पर बिहार तो आए हुए हैं, आज उनका दूसरा दिन है और सीधे विधानसभा के शताब्दी समारोह के बाद उनका कार्यक्रम गुरुद्वारा के बाद महावीर मंदिर में भी जाना है। विधानसभा परिसर में वह एक बोधि वृक्ष का भी वृक्षारोपण करेंगे। तमाम खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।